धर्दी के ध्रोवी ये इलाके अंटार्क्तिका में पड़ रही फीशन कर्मी अविनाशकारी साबित हो रही है। गर्मी की वज़र से मध्यमार्च में लगभग दिल्ली के आकार की बड़ी बर्व का पहार तूट गया। इस बर्व की टुकड़े का नाम कॉंगर आइस सेल्फ है और यह 1200 वर्ग किलोमीटर तक फैला हुआ है। बताया चा रहा है कि बर्व का यह विशाल टुकड़ा 15 मार्च को अंटार्क्तिका से अलग हुआ। इस दोरान वहाँ पर तापमान पढ़कर माइनस 12 डिग्री सेल्सियस तक पहुच गया था जो सामाने से 40 डिग्री सेल्सियस जाता था। ब्रिटिश त्वमुद्रविग्यानी रॉबर्ट लॉल्टर बताती हैं कि मैं नहीं समझता हूँ कि जब से हम सैटलाइट डेटा का परिक्षण कर रही हैं तब से लेकर अब तक पूर्वी अंटार्क्तिका से इतना बड़ा बर्व का टुकड़ा पहले करी तुटा था। उन्होंने कहा कि कोंगर एक बहुत छोटा बर्व का टुकड़ा था जिसका आकार पिशले कई साल से लगातार कम हो रहा था। अंतता यह तूटकर अलग हो गया है। अंटार्क्तिका धर्ती पर सबसे थंड़ा और सबसे बर्विला स्थान है जो अब भीशन गर्मी का सामन कर रहा है। यह बर्व का टुकड़ा ऐसे समय पर टूटा है जब अंतार्क्तिका में पहली बार इस साल सबसे कम बर्व का प्रसाथ हुआ है। इस इलाके में समुद्र को बर्व धके रहती है। इस तरह के बर्व के टुकड़े बर्व को पिघल कर समुद्र में जाने से र परचाएगा अमेरिका की युनिवर्सिटी ओफ कोलोराडो में बर्फ विज्यानी टेड स्काउम बॉस का भीशन गर्मी के बारे में कहना है कि अंतार्कितिका में पहले ऐसा कभी नहीं देखा गया वहीं विसकॉंसिन युनिवर्सिटी में मौसम विज्यानी मैथ्यू लज् पर में समद्र का जल इस्तर करीब 200 फूर तक बढ़ सकता है तो वहीं नीचर पत्रिका की मुताबिक पर्ष 1880 के बाद समद्र के जल इस्तर में ओसतन 9 इंच की बढ़ हुत्वी हुई है इसमें से एक किहाई पानी वीनलेंड और अंटार्कितेका की वर्फ पिघलने से आया है अगर आपको यह जानकारी पसंद आई तो हमारे फेस्बूक पीज पर लाइक करें और यूट्यूब पर सब्सक्राइब करें शुक्रिया आपके राज में खबरों की एक नई परिभाशा गड़ता आपके हर कदम हर डगर पर साथ चलता आपके राज की हर खबर से रूबरू कराता खबरों का एक विश्वस्नी नाम लल्लूराम.com, 36 गर, मद्रप्रदेश, उत्तरप्रदेश, उत्तराखन, बिहार, दिल्ली, पंजाब की खबर जानने के लिए पढ़ते रहिए लल्लूराम.com